Hello friends, welcome to Bhugra Education. Friends, आज हम आप लोगों के लिए class 8th hindi subject का question paper डिस्कस करेंगे। Time duration is 3 hours, set B है एंड maximum marks is 90। खंड का देखिए, क्वेश्चन नंबर 1, निम्नलिखित गद्यांशों को ध्यानपूर्वक पढ़ते हुए पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दें। इसमें दो पार्ट हैं, अ और दूसरा ब, दोनों ही 5 5 10 मार्क्स के क्वेश्चन हैं। यहाँ पे हमें एक गद्यांश दिया हुआ है और उसके बाद ये 5 क्वेश्चन हैं एमसीक्यू बेस्ड। इसी तरह से सेकंड गद्यांश है और उसमें भी 5 क्वेश्चन दिए हुए हैं। देखिए ये बाकी के 4 पार्ट्स हैं। प्रश्न नंबर 2, निम्नलिखित पद्यांशों को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर चुनिए। इसके भी 2 पार्ट हैं, अ और ब। 5 और 5 10 नंबर के क्वेश्चन हैं। इस पद्यांश को पढ़कर ये जो 5 क्वेश्चन हैं इनके हमें आंसर एमसीक्यू बेस्ड है ये भी, और जो इसका सेकंड पार्ट है इसमें भी 5 क्वेश्चन दिए हुए हैं। देखिए बाकी के 3 क्वेश्चन जो हैं। इसके बाद है खंड ख, प्रश्न नंबर 3, निम्नलिखित भाषा में डैश का प्रयोग किया जाता है, ध्वनियों के लिखित चिन्हों को डैश कहते हैं। ये एक एक नंबर का क्वेश्चन है, संधि विच्छेद करना है। प्रश्न नंबर 5, निम्नलिखित उपसर्गों से दो दो शब्द बनाइए। ये सारे आप देखेंगे इनके मार्क्स लिखे हुए हैं। निम्नलिखित समस्त पदों का विग्रह कर समास का नाम लिखिए। प्रश्न नंबर 7, निम्नलिखित शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। प्रश्न नंबर 8, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। निम्नलिखित तत्सम शब्दों का तद्भव रूप लिखिए। प्रश्न नंबर 10, निम्नलिखित जातिवाचक व सर्वनाम शब्दों से भाववाचक संज्ञा शब्द बनाइए। प्रश्न नंबर 11, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखिए। और प्रश्न नंबर 12, निम्नलिखित अनेकार्थिक शब्दों के दो दो अर्थ लिखिए। अब है खंड ग, दिए गए शब्दों के अर्थ लिखिए। प्रश्न नंबर 14, दिए गए शब्दों का अर्थ स्पष्ट करते हुए उसका वाक्य प्रयोग कीजिए। 2 नंबर का क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर 15, निम्नलिखित शब्दों के लघु में उत्तर लिखिए।
ये आपकी बुक से ही है। प्रश्न नंबर सोलह, दिए गए वाक्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दें। ये वाक्यांश दिया हुआ है और उसमें जो ये तीन प्रश्न दिए हुए हैं उनके उत्तर आपको बताने हैं। पांच नंबर का प्रश्न है ये। प्रश्न नंबर सत्रह, निम्नलिखित प्रश्नों के विस्तृत में उत्तर लिखिए। इन ये देखिए कुल मिला के सात नंबर का क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर अट्ठारह, निम्नलिखित प्रश्नों के लघु में उत्तर लिखिए। चार नंबर के क्वेश्चन है, दो और दो मिला के। प्रश्न नंबर उन्नीस, निम्नलिखित प्रश्नों के विस्तृत में उत्तर लिखिए। छह नंबर के क्वेश्चन है ये। इसके बाद है खंड का। प्रश्न नंबर बीस, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। मेरे जीवन का लक्ष्य है या कंप्यूटर के कमाल। प्रश्न नंबर इक्कीस, आपको प्रधानाचार्य के हाथों पुरस्कार प्राप्त हुआ, अपने बड़े भाई को इस विषय में जानकारी देते हुए पत्र लिखिए। पांच नंबर का, अथवा बड़े भाई को परीक्षा के समाप्त होने पर उनके पास पहुंचने की सूचना देते हुए पत्र लिखिए। तो दोस्तों ये आपने देखा एट्थ क्लास में हिंदी का पेपर किस तरह से होगा। आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा, थोड़ा सा आपको आइडिया लगेगा कि किस तरह के प्रश्न बुक से और व्याकरण से आते हैं। इस पेपर का PDF हम आप लोगों के लिए अवेलेबल करा देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से देख सकते हैं। किसी भी तरह का आपको डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। Thank you very much for watching this video.